नमस्कार, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आलू तो सभी का फेवरेट होता है। आज की इस वीडियो में मैंने बहुत ही सिंपल छः आलू की सब्जियां बनाई हैं, जो 10 मिनट में ही बनकर तैयार भी हो जाती हैं। इन्हें बनाने के लिए ज़्यादा चॉपिंग भी नहीं करनी होगी और इन सभी का टेस्ट एकदम अलग है, जिन्हें आप side dish की तरह खाएँ या बच्चे बड़ों किसी के भी टिफ़िन में दें, सभी को बहुत पसंद आएगी। चलिए देख लेते हैं।
अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएँ, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
ACHARI ALOO, इसे बनाने के लिए हमें सिर्फ आलू ही लगेंगे, ना प्याज, ना टमाटर, ना मिर्च, ना अदरक, कुछ भी नहीं चाहिए। यहाँ पर हम कच्चे आलू लेंगे। ये तीन medium size के आलू ले लिए हैं। इन्हें छील कर धो लिया है और बीच से हॉरिजॉन्टली काट लेंगे। अब इन्हें लंबाई में काट लेंगे। इन्हें थोड़ा मोटा ही रखेंगे, बिल्कुल इस तरह की। ज़्यादा मोटा भी नहीं बनाएंगे, नहीं तो ये कुक होने में ज़्यादा टाइम लगेगा। इसी तरह सारे आलू काट लेंगे। आप चाहें तो इन्हें किसी और शेप में काट लें, लेकिन ध्यान रखें आलू को जब बनाना हो उसी समय काटें। अब एक पैन गरम कर लें और इसमें दो बड़े चम्मच ऑयल डालें। ऑयल आप कोई भी ले लें, लेकिन ACHARI ALOO बना रहे हैं इसलिए मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है। गरम होने पर आलूओं को इसमें डाल दें और ऑयल के साथ मिक्स कर दें। पैन में फैला दें। गैस की फ्लेम को भी हम मीडियम हाई पर रखेंगे। इस सब्जी को हम ढककर नहीं बनाएंगे और इसके लिए हमें कोई चॉपिंग भी नहीं करनी है। जब ये सिक जाएं तो इन्हें पलट दें। दो तीन बार पलट कर देखेंगे कि ये ब्राउन हो गए हैं। इन्हें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस लाइट ब्राउन हो जाएं इतना ही। चेक कर लेते हैं, आसानी से कट भी रहे हैं। हाथ से दबा कर देख लेते हैं, ये बिल्कुल तैयार हैं। इन्हें पैन में साइड में कर दें और बीच में जो थोड़ा ऑयल है उसी में मसाले डाल देंगे। आधा चम्मच Dana methi, इसे थोड़ा क्रश कर लिया है। आधा चम्मच Nigella seeds, kalonji भी कहते हैं, और आधा चम्मच Jeera, सभी को डाल दें और इन्हें कुछ सेकंड के लिए सेक लें। जब ये सिक जाएंगे तो आलूओं को भी इसके साथ ही मिक्स कर देंगे। अब कुछ मसाले भी डाल देते हैं। आधा छोटा चम्मच नमक या फिर स्वाद के अनुसार नमक, आधा छोटा चम्मच Haldi पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच sauf का पाउडर। इसे भी क्रश करके ही यूज़ करेंगे। चौथाई चम्मच Garam masala भी डाल दें और मिक्स कर दें। इन्हें भी कुछ सेकंड के लिए सेक लें, जिससे मसाले और आलू एक साथ पूरी तरह से मिक्स हो जाएं। यहाँ पर इसे ढकना बिल्कुल भी नहीं है और इसे कुछ सेकंड के लिए सेक लें। इसे बनाने में सिर्फ आठ से नौ मिनट ही लगेंगे और ये जल्दी से ख़राब भी नहीं होती है। यह पूरी पराठे के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे सफ़र में ले जाएं या side dish में बना लें। मेरे बच्चे तो इसे लंच से पहले ही चट कर जाते हैं।
DAHI WALE ALOO, इसे बनाने के लिए पहाड़ी आलू बेस्ट रहते हैं, लेकिन आपके पास जो आलू हैं आप उन्हीं से बना लें। यह मैंने चार medium size के आलू लिए हैं, इन्हें पहले बॉईल करके रख लिया है। इन्हें छील लें, आप चाहें तो इन्हें कच्चे आलू से भी बना सकते हैं। इसके लिए आलू के छोटे पीसेस में काट लें और कुकर में एक दो विशिल एक्स्ट्रा लगा लें। बिल्कुल इसी तरह की सब्जी बनकर तैयार हो जाएगी। सारे आलू छिल गए हैं, इन्हें हाथों से ही तोड़ लेंगे। इसमें कुछ पीसेस बड़े रह जाएंगे और कुछ छोटे हो जाएंगे। इससे बिना प्याज टमाटर यूज़ किए ही सब्जी में ग्रेवी बन जाएगी। अब एक कढ़ाई ले लें, इसमें दो बड़े चम्मच ऑयल गरम कर लें। ऑयल कोई भी ले लें जो आप घर में यूज़ करते हैं। तेल गरम हो जाने पर एक छोटा चम्मच जीरा और चौथाई चम्मच हींग डालें। हींग की खुशबू इस सब्जी में बहुत ही अच्छी आती है। जब जीरा चटकने लगे तो इसमें हरी मिर्च और अदरक काट कर डाल दें या फिर इसका पेस्ट यूज़ कर लें और कुछ सेकंड के लिए सिकने दें। आधा छोटा चम्मच Haldi पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच dhaniya पाउडर और एक छोटा चम्मच नमक या फिर स्वाद के अनुसार नमक डालकर मिक्स करें और मैश किए हुए आलू डाल दें। जब सारे मसाले आलू के साथ मिक्स हो जाएंगे तो इसमें आधा कटोरी पानी डाल देंगे। इससे कढ़ाई का टेम्परेचर कम हो जाएगा, कढ़ाई थोड़ी ठंडी हो जाएगी और आलू की कुकिंग भी रुक जाएगी। तुरंत ही इसमें आधा कटोरी दही ऐड कर दें और इसे लगातार चलाते रहें जब तक कि इसमें बॉईल ना आ जाए। इस तरह कढ़ाई को ठंडा करके दही डालने से दही फटेगा नहीं, कर्डल नहीं होगा। और पानी डालकर कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लें और इसमें एक दो बॉईल आने दें। आप सब्जी यदि कच्चे आलू से बना रहे हैं तो प्रेशर कुकर में एक दो विशिल एक्स्ट्रा लगा लें, इससे आलू की ग्रेवी बन जाएगी। और कुकर ठंडा हो जाने पर इसमें दही डालें और बॉईल कर लें। आधा छोटा चम्मच Garam masala और कुछ धनिया की पत्ती डालें और इसे मिक्स कर दें। लीजिए सब्जी तैयार है। इसे बनने में सात से आठ मिनट लग जाएंगे। ध्यान रखें, सब्जी बना रहे हैं तो दही को अच्छी तरह से फेंट कर ही यूज़ करें और कढ़ाई या कुकर जिसमें भी बना रहे हैं ठंडा होने के बाद ही दही को ऐड करें, नहीं तो दही फट जाएगा, कर्डल हो जाएगा। इसे आप पूरी, कचौरी, रोटी, चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं।
आलू का भरता, इसे बनाने में आपको पाँच से छः मिनट ही लगेंगे। इसके लिए मैंने तीन Boiled Aloo ले लिए हैं। इन्हें मैंने एक दो मिनट के लिए ज़्यादा बॉईल कर लिया था, जिससे ये खिल जाएंगे और इनमें क्रैक आ जाएंगे। इससे भरता बहुत ही अच्छा बनता है। आलूओं को छील लेंगे और हाथों से ही मैश कर लेंगे या फिर फॉक का यूज़ कर लें, लेकिन इन्हें ग्रेट बिल्कुल भी ना करें। ये काफ़ी सॉफ्ट आलू हैं, इसीलिए ये आसानी से ही मैश हो जाएंगे।
अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक पैन ले लिया है। इसमें दो बड़े चम्मच ऑयल डाल दें। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसमें एक छोटा चम्मच Jeera डालें और इसे चटकने दें। जब ये भी सिक जाए तो अदरक और मिर्ची को काट कर या फिर ग्रेट करके डाल दें। एक छोटा चम्मच प्याज का काट लें, उसे भी इसमें डाल दें और इन्हें सेक लें। यहाँ पर प्याज को हमें ब्राउन नहीं करना है, बस ट्रांसलूसेंट हो जाए इतना ही सेकेंगे। इसे सिकने में एक से दो मिनट ही लगेंगे। अब मसाले डाल देते हैं। आधा चम्मच Haldi पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। इन्हें भी कुछ सेकंड के लिए सेक लें और इसमें मैश्ड आलूओं को ऐड कर दें। इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करें। आलूओं को स्पैटुला से भी थोड़ा दबाते जाएं। इसमें पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। एक मिनट के लिए ढककर रख दें, जिससे ये अपनी स्टीम में ही पक जाएंगे। और इस स्टेज पर गैस की फ्लेम को भी लो पर ही रखेंगे। एक मिनट के बाद ढक्कन हटा दें। आधा छोटा चम्मच Garam masala और हरे धनिए की पत्तियां डालकर गार्निश करें। इसे रिच बनाने के लिए पाँच छः काजू काट कर डालें और आठ दस किशमिश ले लें। भरता बना रहे हैं, इसे ज़रूर डालें, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। इसे खट्टा करने के लिए अमचूर पाउडर या फिर नींबू का रस डाल दें। इसे सब्जी बन जाने पर लास्ट में ही डालें और इसे मिक्स कर दें। लीजिए सब्जी तैयार है। आप इसे कभी भी बनाएं और किसी भी चीज़ के साथ खाएं। ऊपर से थोड़े काजू किशमिश से गार्निश ज़रूर कर दें। ये सभी को बहुत पसंद आती है। Chinese Aloo, यह सब्जी सात से आठ मिनट में ही बनकर तैयार हो जाती है। इसे बनाने के लिए मैंने तीन आलू ले लिए हैं। आलू आप कोई भी ले लें, हमें इसके लंबे जूलियंस बनाने हैं, इसलिए आलू लंबे वाले ही लें। थोड़े मोटे स्लाइसेस में काट लें, बिल्कुल इसी तरह। अब एक स्लाइस को ले लें और इसके पतले पतले लंबे जूलियंस बना लें। देखिए इस तरह के बनाने हैं। आपके पास चॉपर है तो आप उसका यूज़ कर लें। सारे आलू भी कट गए हैं। अब एक पैन ले लेंगे, इसमें दो बड़े चम्मच ऑयल गरम कर लेंगे। जब ऑयल गरम हो जाएगा तो इसमें आलूओं को डाल देंगे। फ्लेम को भी हम मीडियम हॉट पर रखेंगे। आलूओं को पैन में फैला लेंगे और सिकने देंगे। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन हम इन्हें काफ़ी कम ऑयल में बना रहे हैं। इन्हें ऐसे ही बीच-बीच में चलाते रहेंगे जब तक कि ये सिक ना जाएं, लाइट ब्राउन कलर के ना हो जाएं। इन्हें सिकने में करीब तीन से चार मिनट लग जाएंगे। इसी समय हम प्याज, शिमला मिर्च आदि भी काट लेंगे। आलू भी सिक गए हैं, इन्हें निकाल लें। सेम पैन में आधा चम्मच ऑयल डालेंगे और गरम कर लेंगे। अब एक छोटी प्याज डाल दें। मैंने इसे लंबाई में काट लिया है। शिमला मिर्च भी लंबाई में काट कर डाल दें। देखने में अच्छी लगती है, इसीलिए मैंने इन्हें लंबाई में काट लिया है। आप इन्हें किसी भी तरह से काट लें। इसके अलावा आप लाल पीली शिमला मिर्च, बीन्स, कैबेज कुछ भी डाल सकते हैं, लेकिन इसे बनाते समय आप दो या तीन सब्जियों का ही यूज़ करें। मैंने कुछ गाजर के जूलियंस भी डाल दिए हैं। इन्हें हाई फ्लेम पर कुछ सेकंड्स के लिए सौटे कर लेंगे।
आधा चम्मच पास्ता सॉस और आधा छोटा चम्मच रेड चिली सॉस ऐड कर दें। सब्जियों को भी ज़्यादा कुक नहीं करना है। अब इसमें जो हमने आलू सेक कर रखे हैं, उन्हें भी ऐड कर देंगे और मिक्स कर देंगे। लास्ट में एक चम्मच टमाटो केचप डालकर इसे एक बार और मिक्स कर दें। यहाँ हम कोई मसाले यूज़ नहीं करेंगे। सॉस में पहले से ही मसाले होते हैं। आप टेस्ट के अनुसार सॉस की क्वांटिटी को कम या ज़्यादा कर लें और इसे गर्मा गर्म सर्व करें। यह सात से आठ मिनट में ही बनकर तैयार हो जाता है। बच्चों को तो यह इतना पसंद आता है कि वे इसे ऐसे ही चट कर जाएँगे और इसे बनाना तो बहुत ही ईजी है। Roasted Aloo, इसे बनाने के लिए मैंने दो बड़े साइज़ के आलू ले लिए हैं। आप इसे बेबी पटेटो के साथ भी बना सकते हैं। हमें इसके क्यूब्स बनाने हैं, इसीलिए इन्हें छील कर इनकी साइड्स को निकाल देंगे। इसे बीच से काट देंगे और इसके क्यूब्स बना लेंगे। बिल्कुल इसी तरह से सारे आलू काट लेंगे। आपने यदि बेबी पटेटो लिए हैं तो उन्हें बीच से काट कर उसके दो टुकड़े कर लें। आलू भी रेडी हैं। इन्हें मैरिनेट करने के लिए एक बड़े मिक्सिंग बोल में निकाल लें। इसमें आधा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स और एक छोटा चम्मच मिक्स्ड हर्ब, ऑरिगेनो, रोजमेरी जो भी आपके पास है उसे ही ले लें और एक बड़ा चम्मच ऑलिव ऑयल। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। सभी को मिक्स कर दें। आपके पास यदि टाइम है तो इसे पाँच मिनट का रेस्ट दे दें जिससे कि आलू मैरिनेट हो जाएँ। लेकिन यहाँ पर हम इसे दस मिनट में ही बना रहे हैं, इसीलिए एक पैन या कढ़ाई को गर्म कर लेंगे और मैरिनेटेड आलूओं को इसमें डाल देंगे। पैन में फैला देंगे और ढककर तीन से चार मिनट के लिए कुक होने देंगे। बीच बीच में चेक भी करते रहेंगे और इन्हें पलटते भी रहेंगे। चार मिनट के बाद आप देखेंगे कि आलू कुक हो गए हैं। एक बार और मिक्स कर देंगे और इन्हें चेक भी कर लेते हैं। ये आसानी से कट रहे हैं, लेकिन पूरी तरह से कुक नहीं हुए हैं, इसीलिए इन्हें एक मिनट के लिए और ढककर सिकने देंगे। Roasted Aloo तैयार हैं। आप इन्हें ओवन में भी बना सकते हैं। बेकिंग ट्रे में रख दें और 170 डिग्री सेंटीग्रेड पर 10 से 15 मिनट में तैयार हो जाएँगे। इसे ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स के साथ गार्निश करें और गर्मा-गर्म सर्व करें। इसे किसी भी चीज़ के साथ खाएं। ये इंडियन, वेस्टर्न सभी तरह के कुजीन्स के साथ मैच करता है। इसे आप ऐसे ही स्नैक्स की तरह भी खा सकते हैं। आलू चोखा, इसे बनने में तीन से चार मिनट ही लगेंगे और इसे बनाने के लिए हम फ्रेश उबले हुए आलूओं का ही यूज़ करेंगे। मैंने ये दो उबले हुए आलू ले लिए हैं। इन्हें हाथों से ही मैश कर लेंगे या फिर फॉक से मैश कर लें। यहाँ पर इन्हें ग्रेट नहीं करना है।
आप आलूओं को एक बड़े मिक्सिंग बोल में निकाल लेंगे और इसमें एक प्याज काट कर डाल देंगे। दो छोटी हरी मिर्च काट कर डालें, ये बिल्कुल भी तीखी नहीं है। आपकी मिर्च यदि तीखी है तो कम डालें। आधे चम्मच से भी कम नमक और चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दें और इसे मिक्स कर दें। कुछ हरे धनिया की पत्तियाँ और एक चम्मच ऑयल डाल दें। ध्यान रखें कि ऑयल को पहले गरम कर लेंगे, उसके बाद उसे ठंडा करके ही इसमें डालेंगे। इससे ऑयल की कच्ची स्मेल है वो चली जाएगी। इसे मिक्स कर दें और सर्व करें। इसे आप किसी भी चीज़ के साथ खाएँ, लेकिन सिंपल दाल चावल के साथ इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग होता है। इसमें जो कच्ची प्याज और हरी मिर्च का टेस्ट है, वह इसे सभी सब्जियों से अलग करता है। उम्मीद है ये वीडियो आपकी भागदौड़ को कम करने में काम आए। आपको इनमें से कौन सी recipe अच्छी लगी, कमेंट करके ज़रूर बताएँ। जल्दी ही मिलते हैं कुछ और हेल्पफुल रेसिपीज़ के साथ।